गुलाम मुस्तफ़ा और डार नाम के एक लड़के को पकड़ा था जो पुराना हमीदा का रहने वाला था, जिससे पहले पांच अवैध हथियार, बीस कारतूस और छः मैगजीन रिकवर की थी। उसी की पूछताछ में हमारे सामने एक फरमान नाम आया था कि एक अन्य लड़का था, ये हमीदा का ही रहने वाला है, जो अलग से एक हथियार लेकर आया था। तो इस पर हमारी सी ए वन की टीम कार्रवाई कर रही थी। कल एक इनपुट हमें मिली थी, सीक्रेट इनपुट पर कार्रवाई करते हुए हमीदा हेड पुल के पास से हमारी सी आई वन की टीम ने इसको काबू किया और काबू करने के दौरान जब इसकी तलाशी ली गई तो तलाशी के दौरान इसके पास से दो अवैध पिस्टल बरामद हुए। दोनों अवैध पिस्टलों में मैगजीन थी। इसके अलावा इसके पास एक अन्य मैगजीन और थी, एक्स्ट्रा मैगजीन इसने रखी हुई थी और पांच जिंदा रोन थे बत्तीस बोर के जो इसके पास मिले हैं। तो पूछताछ में यही सामने आया कि यह पहले जो आरोपी हमने अरेस्ट किया था पांच हथियारों के साथ, ये उसी के साथ जाकर ये अवैध पिस्टल लेकर आया था, एक पिस्टल, और एक पिस्टल इसने लोकल किसी से ली हुई है। इस जो पूरे मामले का सरगना है, अभी मुख्य आरोपी है, वो अभी गिरफ्त से बाहर है और हमारी टीमें उसे पकड़ने के लिए प्रयासरत हैं, जल्दी उसे पकड़ लिया जाएगा। इसको आज पेश किया जा रहा है माननीय न्यायालय में। अभी हमारी टीम इसको लेकर गई है, पेश करके इसका पुलिस रिमांड लिया जाएगा ताकि इस पूरे जो नेक्सस का हथियारों को जो ये सप्लाई करने वाला है, बेचने वाले हैं या किसी तरह से भी प्रयोग करने वाले हैं, उन सबको पकड़कर सलाखों के पीछे भेजा जाएगा।
जो हथियारों को कारोबार कर रहा है।
अब इसमें जो दोनों का अगर हम देखते हैं, जिसको पहले पकड़ा था और अब पकड़ा है, दोनों का मंतव्य अपना अलग-अलग है। पहले वाला जो एक सप्लायर है और सप्लायर भी इसमें मुख्य सप्लायर कोई और है अभी तक जिसका हमने नाम उजागर नहीं किया, हमारी टीमें उसके पीछे हैं, तो गुलाम मुस्तफ़ा को मिलता था। लेकिन ये जो दूसरा अभी पकड़ा है, इस ये अपना इसके से जो पूछताछ की तो कहता है कि भी मैं तो अपनी वैसे ही शौक़ के लिए हथियार लेकर आया था या भी मेरी छोटी मोटी लड़ाई झगड़े, और इससे पहले भी ऐसे ही एक अवैध हथियार का मुकदमा इसके ऊपर पहले से भी एक दर्ज है।
तो क्या लगता है कि हमें।
में वहाँ से एक और अन्य युवक को गिरफ्तार किया गया है, जिसमें हरीश नाम का ये व्यक्ति है, जिसके पास से एक अवैध देसी कट्टा तीन सौ पंद्रह बोर का और तीन जिंदा रोंद बरामद हुए हैं। उससे भी पूछताछ की जा रही है। अभी तक इसका कोई प्रीवियस रिकॉर्ड सामने नहीं आया है, लेकिन पूछताछ जारी है कि किस उद्देश्य से इसने ये अवैध देसी कट्टा लिया था और इसे क्या करना चाह रहा है।